नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel money solution. दोस्तों, अगर आपके पास भी बिजनेस से रिलेटेड अगर ज़बरदस्त आइडिया है और आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं लेकिन आपके पास फंड की कमी है और आप सोच रहे हैं कि बिजनेस के लिए मैं Loan लूँ या नहीं लूँ, तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में हम आपके हर डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे और साथ में दोस्तों जो आपको ये चुभता हुआ प्रश्न है कि क्या बिजनेस शुरू करने के लिए Loan लेना चाहिए, इसका भी इधर हम क्लियरली उत्तर देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Business Loan से रिलेटेड जो काफ़ी सारे जो Benefits हैं और जो थोड़े बहुत से दोस्तों जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं वो आपको बताऊंगा, जिससे आपको आसान हो जाएगा कि बिजनेस के लिए आपको Loan लेना चाहिए या नहीं। सबसे पहला बेनिफिट ये है कि Loan लेने से जो वर्किंग कैपिटल मिलता है आपके बिजनेस को, जैसे कि स्टॉक लेना है या पेरोल या सैलरी देना है एम्प्लॉय को, और कोई नई टेक्नोलॉजी मशीन वगैरह खरीद रहे हो जिससे बिजनेस स्केल अप हो सकता है एंड प्रॉफिट के परसेंट बढ़ जाता है, उन सब चीज़ों में Loan काफ़ी वैलिड एंड इंपॉर्टेंट ऑप्शन बना रहता है। आप Loan लेना चाहे तो उसके कई ऑप्शन है आपके पास, जैसे कि फैमिली की जो प्रॉपर्टी पे Loan है, क्रेडिट पे जो मिल सकता है, उसके बाद जो बाकी भी और ऑप्शन है आपके पास। तो अगर आप सोच रहे हैं कि कौन सा ऑप्शन बेस्ट है तो आप Piramal Finance को कॉन्टैक्ट कीजिए। वो फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं जो आपको ईजिली गाइड कर सकते हैं कि आपके लिए जो बेस्ट Loan कौन सा रहेगा। दोस्तों Business Loan का सेकंड बेनिफिट ये रहता है कि जो आपकी इक्विटी है वो स्प्लिट नहीं होती, यानी आपका जो भी बिजनेस है आप उसके हंड्रेड परसेंट मालिक रहते हो। इन्वेस्टर नहीं होने से दोस्तों जो डिसीजन मेकिंग पावर है पूरी की पूरी आपके हाथ में रहती है। आप अपने हिसाब से आपके बिजनेस के डिसीजन ले सकते हो, उसको किस तरह से चलाना है, उसको किस तरह से बढ़ाना है, यानी पूरी पावर हंड्रेड परसेंट आपके हाथ में रहती है। और दोस्तों साथ में आप पर्सनल वेल्थ प्रोटेक्ट कर सकते हो Loan लेके। जैसे अगर आप बिजनेस स्टार्ट करते हो तो कैपिटल का जरूरत तो होता ही है कोई भी चीज के लिए, बट Loan लेने से होता यह है कि आप अपनी सेविंग का कुछ और दाव पे नहीं लगा रहे हो। इसमें Loan आपको फ्रीडम देता है पैसों का इस्तेमाल की भी, एंड आल्सो सेविंग है तो वो एक पॉजिटिव फीलिंग भी रहता है कि कोई भी रिस्की डिसीजन लेते समय। दोस्तों Business Loan से जो आपके बिजनेस की जो क्रेडिट है वो भी इंप्रूव होता है। जनरली आप लोगों ने भी देखा होगा जो बिजनेस के लिए जो लार्ज जो कैश है इन्फ्यूजन की रिक्वायरमेंट रहती है बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए और बहुत सारे काम करने के लिए। अगर आपने कोई Business Loan लिया है और आपने उसको टाइमली पेमेंट कर दिया है तो बैंक इससे कॉन्फिडेंस में आ जाता है कि हाँ बंदे का जो बिजनेस है बहुत अच्छा चल रहा है, और नेक्स्ट टाइम बैंक आपको लोअर रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर भी Business Loan प्रोवाइड कर देता है अगर आप बैंक के साथ ये कॉन्फिडेंस है जो मेंटेन रखते हैं तो। तो मुझे लगता है दोस्तों जो Business Loan है इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन और अपॉर्चुनिटी मिल जाते हैं जिससे आप अपने बिजनेस को इधर अच्छी तरह एक्सपेंड और बड़ा बना सकते हैं और अपने बिजनेस को Business Loan के द्वारा इधर चमका सकते हैं। दोस्तों हमने यहां पर Business Loan के इतने फायदे की बात कर ली, तो एक दो जो नेगेटिव पॉइंट्स है Business Loan का वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो Business Loan है वो मिलने में थोड़ा सा मुश्किल जो होता है। दोस्तों Business Loan का मुझे एक और नेगेटिव पॉइंट ये लगता है कि ये जो ये कैश फ्लो को रिस्ट्रिक्ट करता है। आपने Loan लिया है तो आपको ये Loan है जो हर महीने विद इंटरेस्ट है जो बैंक को चुकाना ही पड़ेगा, और अगर आप Loan की ईएमआई है यानी रीपेमेंट में अगर फेल्ड हो जाते हैं, उसको पेमेंट नहीं करते हैं, तो इसका दोस्तों जो क्रेडिट स्कोर के ऊपर जो है एक बैड इफेक्ट पड़ता है। मंथली ओब्लिगेशन होने से ये बिजनेस के कैश फ्लो को रिस्ट्रिक्ट करता है। जैसे आपके आए हुए पैसे यूजुअली Loan को चुकाने में चले जाते हैं, बट अगर आपका ईएमआई कैश फ्लो से ज़्यादा है तो दोस्तों ये मैटर नहीं करता है। तो Business Loan लेने से पहले अगर आप पूरी तरह से प्लानिंग नहीं करेंगे कि Loan का पैसा कहां कहां पर जाएगा, तो इससे आपको बहुत सारी मुश्किल हो जाएगी Loan के रीपेमेंट साइकिल में। और अगर आप Loan की रीपेमेंट नहीं करते हैं तो आप स्टक हो जाएंगे। Loan के पैसों का यूटिलाइजेशन एकदम स्ट्रेटेजिक होना चाहिए, जिससे जो गारंटीड बिजनेस रन में पैसे मिले। एंड आल्सो Loan क्वालिफिकेशन में भी काफ़ी दिक्कत रहती है लोगों को। अगर आप भी सोच रहे हैं कि Loan लेने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, तो इसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, साथ में आई बटन पर भी आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं, जिसमें आपके पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। और साथ में आप जो Piramal Finance की वेबसाइट है या उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव से बात कीजिए जो आपके सारे क्वेश्चन के जो आंसर देने के लिए रेडी है। तो ये थे Benefits एंड इशू जो Business Loan के साथ आते हैं। आप वैसे डिसाइड कर सकते हैं कि इनमें से आपके लिए इंपॉर्टेंट एंड प्रायोरिटी क्या है, एंड उसके हिसाब से अगर आपको Loan के लिए अप्लाई करना है तो आप कर सकते हैं। Piramal Finance की वेबसाइट जरूर चेक कर लीजिए अगर आपको लगता है कि कुछ भी डाउट आ रहा है आपको Business Loan के बारे में। लिंक मैंने दोस्तों जो Piramal Finance का है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप भी अपने जो Business Loan की जो जर्नी है आज से स्टार्ट कीजिए Piramal Finance के साथ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। फाइनली दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।